प्यारे बच्चियों, सत्रियकाल, आज जब पढ़ांगे अपनी पार्ट पुस्तक दा पार्ट नम्बर दो आलणया दी राखी एक कहाणी है, हैरी दे कार लगे, दर्खतां दा एक चुंड सी, जिस विच फलदार ते शांदार रुख लगे है सन, उस सारा दिन टीवी देखदा रहिंदा सी, जिस कारण उस दियां खाँ विच रड़क पैन लग पै, एक दिन उस दे डाक्टर मामा जी आए, ता उनना ने हैरी नो समझाया, बेटे देख, नीम पहाडी लाके विच रैन दिया तैनों किन्या मौजाने, आले द्वाले किन्ये सोने ने जारे हन, चड़दे पासे शवालक दिया पहाडिया, इदर बाग ते दुझे पासे विश आलमदान, तुम फिर वी टीवी नाल चिंपड़या रहना है, मैं इनना दा की करां हैरी ने पुछे, हाँ बेटा शाहिद तैनों एवी नी पता किसानों इनना दा की लाब है, दूर द्रड़दे वस्दे, लोग कुदरती नी जारे देखकन लई, किन्ना सफर करते ने, पुछना नुता बहुत लम्मा सफर करना पेंदा होवेगा, कुलू ते मनाली जाननूं हैरी ने जवाव दिता, हाँ बेटे, तेरे ता बिलकुल कोल ही मनाली है, पहाड वी ने, बाग वी ने, इदर जंगल वी, फिर तू देख किन्ना पागावडा है, मामा जी ने गल जाए, मामा जी मैं पागावडा के में बन गया, देख बेटा, पागावडा ओ हुंदा है, जिसको कुदर्ती सरमाया होवे, ते सारा कुछ कुदर्ती सरमाया हीता है, होया ना तू पागावडा, जेडे इना तो दूर बेटेने, ओ इना वास्ते तरस रेने, ते तू कोल हो करके इनना देन जारे लुट सकता हैं देखो जिवें आपको मल लई वक वक थामाते जाने हैं उसे तरह उसदे मामा जी हैरी नू समझा रहे हैं वी तेरे कोड को मल लई बहुत वदिया जगा है जंगल है पहाड है पर तू उनना दा अनाद नहीं मानदा सिर्फ टीवी नल च ज़्यादा देखन दे नुकसान की है ओ उनना नू समझा रहे ने अपपा भी एद्धा ही कर देयां गलता तो हड़ी सची है पर मैं ता इस भारे कदी सोची है ने बेटे तेरे पापा ते इननू रोज एही गल समझा रहे ने बही कुदरत दी गोद्धी दा नेग मानों इ ज़्यों सी शुद हवा लेंदे हैं ता साड़ी अंदरों आक्सिजन दी कमी दूर हो जांदी है इस नार साड़ी सारीरिक मानसिक्ते बहुदिक समर्थावद दी है इनना दे फल साड़ी लेकिने लाव कारी हन फेर तो दे सुंदर द्रश माननों मो लेंदे हन ज़्यों मास पेसियां बड़ा कम करदियां ने इंज साधी से तंद्रस्त रहेंदी हैं ते तुँ सारा दिन टीवी नर्चिंबड के ए सारा कुछ गवाई जारे हैं मामा जी ने उसनों फिर हलूने हैं मामा जी मैं की गवाई जा रहे हां हैरी ने हराण हों दें पुछे या बेटे जो इस अखावत अनसार मैं तेन्नों दसिया ने तुम ओ सारी गवाई जा रहे हैं केंदे ने जे अखावत अनसार सब तो पहला ता तुम अपनी सेत दाही नुकसान कर रहे हैं फिर अपनी पड़ाईदा इस तरह तूं सब कुछ ही गवाई जा रहे हैं मामा जी इन्य गल्ला करके तूसरे कमरे विच हैरी दे पापा जी नड़ गल्ला विच मस्त हो गए हैरी ने मामा जी दिया गल्ला तोपर बाविद होके बाहर भाग विच जान दा मन बना लेया बड़ा अनंद मिलेया किते अंबाना लद्दे बूटे किते जामना दी ठंडी शां सारे बाग विच हरे अली आते एसी वाली ठंडक मसूस करके बच्चे टीवी देखना भी पोल गए सान बाग विच उन्ना देख्या कि एक किनारे लग्गी जामन ते कई पंचियां दे आलने पाय होएने पंची अपनी मस्ती विच गीत गारे हन जदो उन्ना भाग विच इन्ने पंची कोमदे देखे ता उन्ना दी आमदी खुशी विच सारे गीत गाउन लगपे हैरी हो रेवी ओना दे गीत चुण के लुटियां पाउंड लगे तरा तरा दे खंबा वाले पंची जदो ओना कोल उडारी मार दे ता बच्यां दे मना विच ओना वांग उडारियां मारननू जी कर दा ओ सारा देन ओत्ते ही कम दे रहे जदो कार वापस आए ता उना दे माता जी ने पुचिया भी आज किदर रहे हों हैरी ने बड़ी खुशीत नार जवाब दिता ममी जी आज तक कमाल हो गया असी बड़े नजारे लुटे हुनता असी रोज भाग विच जाया करांगे मामा जी सब कुछ ठीक ही कहें दे हान अच्छा जी लगता है तुसी होन डक्टर मामा जी दी काल मान लई है इस तरह आपनू भी जो अपने वड़े वड़ेरे दस दे हन उना दी काल मननी चाहिए दी है क्योंकि वो साढ़े चंगे वास्ते ही कर दे हन ते जो कुदरती संसादन जा कुदरती सोमे सानू मिले हन उना दा फाइदा चकना चाहिदा है उना दा अनांद मानना चाहिदा है इस अपना लेसन नंबर दो आलने अधी राकी इसनों अधी जब पढ़ लिया है इस तों बात अगला पार्ट कल पढ़ांगे ताँ जो अपना लेसन पूरा कंप्लीट हो जावे तरवाद